हलो एवरिवन, वेलकम टू स्टड़ी आईक्यू, स्टड़ी आईक्यू के इस वीडियो में अप्रेल महिने के आखरी चार दिन के मल्टिपल चॉइस कोश्चन आप तक लेकर आऊंगा, यानि 27, 28, 29, 30 तो एक्चुली इससे पहले एक वीडियो आया था छोटा सा जिसमें मैं मैंने 22, 23, 24 और 25 चार दिन के MCQ कवर किये थे, 26 तक किये थे in fact, तो मैंने जानता आपने वो वीडियो देखा या नी, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वो था चोटे हफ़ते का पार्ट वन, तो उसको देखना ना भूलें, इस वीडियो को द आने वाले exam, bank of brother का paper आप आई गया है, RBI grade B का form निकल गया है, एक बात बता देता हूँ, RBI grade B की त्यारी जरूर करिये, अगर आपका aim ना भी हो, तो भी तैयारी करिये, क्योंकि RBI grade B का जो prelim का paper आता है, वो बहुत ही जादा अच्छा आता है, उसमें जो current affair आते हैं, 80 आते directly, तो question हम इतने ज़्यादा इसलिए cover करते हैं कि कुछ बचे ना, तो थोड़ा सा patience रखिए, इनको वीडियोस को दो-तिन बार देखिए, और वीडियोस के दोरान बहुत सारी extra information देता हूँ, वो exam में आपको काम आएगी, आप मुझे Facebook पे भी follow कर सकते हैं, ये है link जो नीच आपको description में मिल जाएगा, और हमारी इस वक्त जो pen drive है, वो SSE CGL के लिए सबसे ज्यादा selling है, notification किसी भी वक्त अब आ सकता है, railways का भी notification आ सकता है, एक बात और MTS की जो परिक्षा थी, वो cancel कर दिया, paper leak हो गए थे, तो कोई नई बात नहीं है, MTS LDC का जो paper होता है, हर साल देता हूँ, 7291059476, इस पर direct उठेगा, और इस पर हो सकता है, थोड़ा सा आपको wait करना पड़े, तो चलिए अब शुरू करते हैं, हमारी केंदर सरकार ने Swatch Iconic Places Initiative launch कर आए, जिसमें हमारी जो बहुत ही जादा important इमारते हैं, उन में Swatch Initiative चलाए जाएगा, Swatch भारत और इनके नाम बता देता हूँ, क्योंकि इन से related extra information भी important है, पहली है गंगोत्री, गंगोत्री से गंगा नदी निकलती है, उत्तरकाशी डिस्टिक्ट में उत्राखंड के, और दूसरा यमुनोत्री यहां से यमुन नदी निकलती है, तीसरा है महा कालेश्वर, महा कालेश् जूर मंदिर है, बहुत ही ज़्यादा, तीर्त स्थान है पवित्र, फिर बैजनात धा में देवगड में, गया तीरत है बिहार में, और सोमनात का मंदिर है गुजरात में, तो यह है दस जगा जो स्वच आइकोनिक प्लेसिस इनिशेटिव के द्वितिये चरण में रखी ज डॉक्टर महेश शर्मा, तो यह दो मंत्री हैं जो इस इनिशेटिव से रिलेटेड हैं, कि इस राज्ये की सरकार ने एंटी लेंड माफिया टास्क पोर्स बनाई है, यानि कि जो जमीन दबोच लेते हैं, जमीनों पे बहुत सारे माफिया हैं जो अतिक्रमन कर लेते हैं, एक और कुछिन पूछ सकते हैं क्योंकि ये नियूज में आ रहे हैं, उत्तर परदेश के बिजली मंत्री आगरा से MLA हैं, तो श्रीकांत शर्मा नाम है इनका, तो ये युवा है, श्रीकांत शर्मा, ये आगरा से MLA है, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है, ये महां क बिजली मंत्री हैं, इन में से कौन सा बैंक है, जिसने पैसाबजार.com नाम की कंपनी के साथ अनुबंद किया है, पैसाबजार.com, और ये अब लोन प्रोवाइड करेगी इसके कस्टमर्स को, इस कंपनी के, ये बैंक है, ये बैंक है, ये बैंक के CEO है, राना कपूर, एक ब पैसे कौन सा देश है, जिसने अभी-अभी अपने ही देश में, इंडिजिनस, यानि स्वानिर्मित, एक एरक्राफ्ट केरियर बनाया है, इसका ये कौन सा देश है, ये देश है, चाइना, चाइना के जो राश्पती है, उनका नाम है, शी जिन पिंग, अभी चाइना और कोरिया में, काफी प्रॉबलम चल जहीं आपस में, और हमेशा से चाइना और नॉर्थ कोरिया एक दूसरे के दोस्त रहे है, परम मित्र रहे है, लेकिन अमरीका ने चाइना पर दवाब डालाए, कि वो नॉर्थ कोरिया को रोके मिसाईल का टेस्ट करने से, क्योंकि नॉर् अभी अभी अबिए अमरीका के लास वेगास शेहर में जो जूए घरों के लिए ऽेमस है बहुत सारे कैसिनों हैं यहांपे जूए घर बहुत सारे हैं एक तो Casino के लिए ये famous है और एक है Macau जो China का Special Administrative Region है Macau तो Macau और Casino के लिए Las Vegas famous है अब तो Macau में shift हो गए है सारे Casino जाहतर दुनिया के लास वेगास में उतनी रोना कब नहीं बची है तो अमरीका में Karate की Championship हुई थी Open Karate Championship इसमें भारतिय टीम भी गई थी शांदार मेडल जिन में से तीन गोल्ड मेडल दो सिल्वर मेडल और ग्यारा ब्रॉंज मेडल चैर्नोबियल डिजास्टर जिसमें जो रेडियो धर्मी किरने है वो लीक हो गई थी रेडियो एक्टिव किरने इस वज़े से 86 लाक से जादा लोग परभावित हुए थे तो ये कब हु कहा जाता है इसे ये हुआ था 1986 में और चैर्नोबियल डिजास्टर में जो लोग परभावित हुए जो मरे उनकी याद में मनाया जाता है ये 26 अप्रेल को हर साल और युक्रेन की करंसी एक्जाम में काफी पूछते हैं थोड़ी सी अलग है इसका नाम है हरी वीनिया तो इस इनमें से वो कौन सा राज्य नहीं है तीन राज्यों ने पास करा है इनमें से कौन सा नहीं है वो बताईए तो उत्रा खंड ने अभी अभी पास नहीं किया है तो चतिस गड ने पास कर दिया है डॉक्टर रमन सिंग की सरकार है नया रायपूर यहां की राजदानी है भी एक international conference हुई जिसका नाम है Dara Shikho Reclaiming Spiritual Legacy of India जिसको organize करा Indian Council of Culture Relations ने तो ये जो conference थी Dara Shikho ये कहां पे हुई थी ये आपको बताना है ये हुई थी नई दिल्ली के अंदर और इसमें बहुत सारे देशों के बड़े-बड़े विद्वानों ने हिस्सा लिया Reserve Bank of India circulate करेगा currency कौन से denomination की 150 साल पूरे है अलाबाद High Court के अलाबाद High Court बहुत ही परतिष्ठित High Court है अगर आपको याद हो तो जो हमारा राममंदिर का जो verdict था वो भी अलाबाद High Court ने दिया था जिसमें उन्होंने ये का था कि एक तिहाई जमीन पे चलाए जाएगा coin तो ये आपको याद रखना है 5 रुपे का सिक्का और एक बात और याद रखिए जो National Archives of India है NAI उसके 125 साल पूरे हो रहे हैं इस खुशी में 10 रुपे का note RBI चापेगा 10 रुपे का note लेकिन अलाबाद High Court के लिए चापेगा 5 रुपे का सिक्का इन में से भारतिय बच्ची कौन सी है जो पहली भारतिय बच्ची बच्ची बनी जिसे Miss Teen Universe 2017 उसको डिकलेर कर दिया गया निकारगुआ के अंदर ये परतियोगी था beauty patient competition हुआ था इसका नाम है श्रिष्टी कौर सिर्फ 16 साल की बच्ची है और ये बन गई Miss Teen Universe 2017 निकारगुआ एक छोट असा देश है इसकी राजधानी है मनागुआ ये बहुत टफ होते हैं इस तरह के country इनकी capital अच्छे-च्छे आंसर नहीं कर पाते मनागुआ लेकिन आप practice में रहेंगे तो सब हो जाता है इन में से किस व्यक्ति को Olympic Channel Commission और Olympic Education Commission International Olympic Association ने International Olympic Committee ने उसका member बनाया है तो इनका नाम है नीता अम्मानी नीता अम्मानी जो की अब आपके लिए आज का पहला सवाल नीता अम्मानी कोन से अम्मानी की पतनी है मुकेश अम्मानी की या अनिल अम्मानी की comments में लिखके बताईए तो नीता अम्मानी को बनाया है और ये Mr. Philip Craven को replace करेंगी और International Olympic Committee का Headquarter कहाँ पहाँ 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 है Lausanne में है और Lausanne कहाँ पहाँ है Lausanne है, Swizerland में एक नाम और याद रखिए जूरिक जूरिक में Headquarter है FIFA का जो Football की बोड़ी है और International Olympic Committee के President बहुत पूछते हैं एक्जाम में तो इनका नाम है Thomas Bach Thomas Bach भारत ने successfully test fire किया अपना Nuclear Capable Intermediate Range Ballistic Missile from Abdul Kalam Island of the Odisha Coast तो ये Abdul Kalam Island का पुराना नाम है Wheeler Island श्री Abdul Kalam जी का जब निधन हुआ था तो Wheeler Island को नेम कर दिया था Abdul Kalam Island उडिसा के तट से छोड़ी हमने ये और बहुत ही ताकतवर Intermediate Range Ballistic Missile है इसका नाम है Agni 3 और जो Agni 3 है ये 3000 km तक मार किनाने की शमतारती है 3000 km इन में से भारत के कौन से राज्ये ने Nabar Water Campaign 2017 को launch कर आए 5000 गाओं के अंदर जिससे इन गाओं में पानी पहुँचाए जा सके तो ये जो राज्ये है इसमें काफी ज़्यादा पानी की दिक्कर चल रही है और इसके लिए जो volunteer होंगे उनका नाम रखा गया है जल दूत जल दूत गाओं गाओं में जाके लोगों को जागरूप करेंगे और help करेंगे इसनी चाई में तो ये राज्ये है हर्याना हर्याना के जो governor है मुह है कप्तान सिंग सोलंकी और हर्याना के मुख्य मंत्री है मनहरलाल खटर केंद्र सरकार ने अभी अभी approval दे दिया है बहुत सारे houses बनेंगे जो परधान मंत्री आवास योजना है जिसे housing for all कहते हैं 5 करोड घर बनेंगे 2022 तक तो deadline याद रखिए 2022 तक 5 करोड घर बनेंगे housing for all scheme के अंदर तो परधान मंत्री आवास योजना जो अर्बन है उसमें 2022 करोड रुपे की लागत से कितने घर बनेंगे ये आपको बताना है तो total घर बनेंगे एक लाख एक लाख घर की अनुमती मिल गई है एक लाख से थोड़े जादा है एक लाख पांसो सेंतिस तो आप एक लाख याद रखिए उतना काफी है तो ये आपको याद रखना है और अब आपके लिए आज का दूसरा सवाल Minister of Urban Development कौन है? कमेंट्स में लिखके बताइए Minister of Urban Development इन में से कौन वेक्ती हैं जो Bollywood के पहले अभीनेता बने जिन्होंने एक TED Talk दिया जो Vancouver Canada में हुआ था Vancouver Canada का बहुत ही महतंपूर्ण शहर है बहुत जदा भारती है यहाँ पे रहते हैं और TED की full form के आप जानते हैं बहुत सारे TED Talk आपने देखे होंगे motivational को होते हैं जो लोग काफी achiever होते हैं अपने अपने field में वो यहाँ पे TED Talk देते हैं इसका time limit भी होता है तो TED में T का मतलब होता है technology E का मतलब होता है entertainment और D का मतलब होता है design इसको बोलते है TED Talk तो यह दिया भी अभी शारुखान जी ने शारुखान Paytm Company विजे शेकर शर्मा इसके founder है इन्होंने अपना पहला wealth management product launch करा है जो lower middle class और middle class के लोगों को target करेगा क्यान इनमें किस तरह का product है यह यह आपको बताना है तो यह इन्होंने launch करा है digital gold इसका नाम रखा है digital gold तो answer है gold और यह users को allow करेगा कि वो Paytm के थूप gold को खरीट सकते हैं store करके रख सकते हैं और बेच सकते हैं तो यह सब चीजें कर रही है Paytm Company और Paytm Company की जो founder company यानि जो parent company है वो है 197 communication तो पहली बार इनमें से कौन सा भारतीय शहर है जिसे Pierre L'Enfant यह International Planning Excellence Award मिलता है American Planning Association द्वारा यह मिला है यानि इस शहर की जो planning है बहुत जबरदस्त है यह शहर है उडिसा की राजधानी भूबनेश्वर भूबनेश्वर है यह और 50 साल हो गए इस अवार्ड को दिये जाते हुए पहली बार 50 साल के थिहास में कोई भारत का शहर है जो जिसके अवार्ड मिला है और भूबनेश्वर एक स्मार्ट से टी भी बनने वाला है तो यह डबल बोनस है भूबनेश्वर के लिए और भूबनेश्वर में याद रखिए आप भूबनेश्वर उडिसा की राजधानी है तो उडिसा के बारे में आप याद रख सकते हैं के मुख्य मंत्री है नवीन पटनाया का NASA का वो spacecraft कौन सा है जिसने 22 छलांगे लगा ये अंतरिक्ष के अंदर और जो Saturn है देखिए आप जानते हैं जो शनिग रहा है उसके चारों तरफ ये rings होते हैं बहुत ही खुबसूरत गैस के बने होते हैं तो इनकी कई सारी ring होती है उन rings के बीच में घुज गया ये NASA का Spacecraft NASA का headquarter Washington DC में अमरीका की Space Agency है दुनिया की सबसे परतिष्ठित Space Agency है आज की तारिक में अब NASA को बहुत अच्छा competition मिल रहा है Elon Musk की company से तो Elon Musk की जो company है उसे बड़ा अच्छा competition मिल रहा है चलिए comments में लिखके बताईए Elon Musk की कौन सी company है जो NASA को challenge कर रही है और इसरों के लिए भी बहुत बड़ा challenge बन चुकी है तो NASA के Spacecraft का नाम है Cassini बहुत ही important सवाल है ये इसको बिल्कुल हलके में मत लेना अमरीका के मशूर director Jonathan Demme इनका निधन हो गया इन्हे Oscar मिला था जिसको Academy Award भी बोलते है Best Director का Oscar मिला था कौन सी film के लिए मिला था बहुत ही परतिष्ठित film Silence of the Lambs Silence of the Lambs पिच्चर थी अब आपके लिए आज का चोथा सवाल आज मैं थोड़े सवाल ज़्यादा पूछ रहा हूं लेकिन मैं पूछना चाहता हूं इंपोर्टेंट है अक्षे कुमार और पिटी जिंटा की एक पिच्चर आई थी ध्यान से सवाल को अक्षे कुमार और पिटी जिंटा की एक पिच्चर आई थी जिसमें आसुतोश राना ने विलन का रोल किया था और Silence of the Lambs मूवी की हिंदी रिमेक थी अगर उसका नाम आप कमेंट्स में लिखके बता दें तो मज़ा आ जाएगा वर्ल डे फोर सेफ्टी एंड हेल्थ अट वर्क 2017 यानि की आप जहां भी काम करते हैं पर सफाई रखिये, हाईजीन रखिये, जिससे आप सुखी रहें, सेहत मन रहें तो इस बार ये मनाया गया और इसका थीम था Optimize the collection and use of OSH data तो यह आप बताईए कि ये किस दिन मनाया गया तो ये हमने मनाया इस बार 28 अप्रेल को और इसे कौन मनाता है International Labour Organization लिस्ट में रखा जाएगा Intellectual Property Rights Deficiencies के लिए कहने का मतलब भारत में जो Intellectual Property Rights है जो Patent Laws बगार है उतने स्ट्रॉंग नहीं है तो 11 कंट्री हैं जो Priority List में रखे हैं अमेरिका ने तो ये आंसर है अमेरिका अमेरिका ने रिलेज करी है Special 301 Intellectual Property List और हमीद अंसारी भारत के उपराश्पती है ये Poland गए थे अभी-भी Poland की राजधानी है वरसो तो Poland गए थे और इन्होंने जाके MOU साइन कर दिया Memorandum of Understanding साइन कर दिया Poland की सरकार के साथ बताइए किस शेत्र में साइन किया है Poland की currency बहुत पूचते है क्योंकि Euro में है लेकिन Euro नहीं चलता है यहाँ चलता है जलोटी तो यह भी याद रखिए याद रखिए उरोप के अंदर वो देश जिन में Euro नहीं चलता वो बहुत important है एक्जाम में तो इसमें नहीं चलता Poland में चलता है जलोटी Euro नहीं चलता जबकि Euro का हिस्सा है और इन्होंने साइन किया Agriculture के शेतर में क्रिशी के शेतर में हम देगी दूसरे की मदद करेंगे आपसी सहयोग होगा और हमारे Agriculture Minister राधा मोहन सिंग आयमनम यह भारत का पहला डिजिटल पंचायत कौनसे राज्य में है आयमनम कोटायम में कोटायम कहां पे है? केरल में केरल में किस की सरकार है? केरल में पिनरए विजियन की सरकार है जो leftist वाम पंतियों की सरकार है Communist Party of India Marxist की सरकार है इन में से कौनसी कंपनी है? जिसे Indian Multinational Company of the Year का अवार्ड मिला All India Management Association द्वारा यानि साल की सबसे ज़्यादा परतिष्ठित बहुराश्ट्रिय कंपनी का अवार्ड मिला यसे AIMA द्वारा और ये अवार्ड हुए थे जिनका नाम है AIMA Managing India Awards 2017 तो ये है Hero Motor Cop Hero Motor Cop और इसके जो चेर्मेन और मैनेजिंग डिरेक्टर है वो है पवन मुंजाल पिछले साल ही इस कंपनी के जो फाउंडर है ब्रिज मोहनलाल मुंजाल उनका निधन हो गया था तो पवन मुंजाल है उनके बेटे और बहुत ही जादा कंपनी को ये उचायों तक ले गए है इसके अलावा एक दो अवार्ड और important है Outstanding PSU यानि सबसे अच्छी सरकारी कंपनी का अवार्ड किसे मिला है Cole India Limited Cole India Limited CIL ये महारतन कंपनी है तो याद रखिए और एक अवार्ड और मिला है Business Leader of the Year तो इसमें तो कोई शक ही नहीं है अरुन्धती बटाचारिया अरुन्धती बटाचारिया है Business Leader of the Year इन में से Coca-Cola इंडिया के नए head कौन बने है तो Coca-Cola बहुत ही एक important company है इसके head बने है Mr. T. Krishnakumar और ये replace करेंगे Mr. Venkate Shkiniko अब आपके लिए आज का पांचवा स्वाल Coca-Cola company का head quarter कहां पे है आप ये मत बताइएगा अमरीका में है मुझे जगा का नाम चाहिए इस company का head quarter कहां पे है comments में लिखके बताइए परधान मंत्री नरेंदर मोधी ने वचन जो है उसको translate किया है इसे लिखा था बारवी शताबदी के समाज से भी बस्वान ने और साथ मिलके उनके दूसरे लोगों ने भी लिखा था इसको कितनी कौन सी भाशाओं में translate किया गया है और परधान मंत्री नरेंदर मोधी ने इसका खुद किताब का लिखा गया था ये कंद्रण भाशा में और बसव जैनती कम मनाई जाती है 39 अप्रेल को तो इसी उपलक्ष में ये किया गया Mastercard Asia Pacific Destination Index निकला है 2017 इसके हिसाब से बारत के दो ऐसे शहर हैं जो दुनिया के दुनिया के नहीं मतलब Asia Pacific Region के Top 20 Destination में है यानि कि यहाँ पे जो जो विजिटर आते हैं जो परियाटक आते हैं इन दो शहरों में पैसा खर्चना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं तो उसकी जो Top 20 Destination है उसमें ही आया है तो इनमें दो आये है तो number 1 तो खेर सिंगापूर था उसमें तो शकी नहीं है वैसे सिंगापूर दुनिया का सबसे महंगा शहर है आपको पता देता हूँ पहले लंदन था अब है सिंगापूर और सिंगापूर की राजधानी भी सिंगापूर सिटी है तो भारत के दो शहर तेहरवे नंबर पे चेन्ड़ई और पंदरवे नंबर पे मुंबई तो आंसर है 3 और 4 और अभी अभी एक रिसेंट अनॉंसमेंट करिये रिजर्ब बैंक ओफ इंडिया ने इसमें ये काये कि मार्च 2019 तक जितनी भी जो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है उनका मिनीमम कॉर्पस कितना होना चीए मिनीमम जो फंड है वो कितना होना चीए तो 100 करोड रुपे होना चीए ये बहुत इंपोर्टन अनॉंसमेंट है और इसके लिए इनोंने सरफेजी एक 2016 को भी अमेंड करा है इसलिए ये इंपोर्टन है तो यह आपको याद रखना है और एक चीज़ और बता देता हूँ आपको कोई भी ऐसे ट्रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बिजनेस शुरू नहीं कर सकती अगर उसका नेट ओंड फंड जिसे अनोंएफ बोलते है नेट ओंड फंड दो करोड रुप 39 अपरेल को तो डेट याद रखिए 39 अपरेल भारत के वो महशूर सैंड आर्टिस्ट कौन से हैं जिने जूरी प्राइस गोल्ड मेडल मिला दसवे मोस्को सैंड आर्ट चेंपेंशिप के अंदर तो यह मैं समसता हूँ बड़ा आसान सवाल है और इन्होंने जो फोटो बन अपर आप उड़ी साके 70 मिलियन येर्ज ओल डाइनोसौर एग फोसियल से ही नट वेर फोसियल होते हैं जिवाशम तो साथ करोड साल पुराना डाइनोसौर का अंड़ा मिला है कहां पर मिला है बताइए तो यह फोशान के अंदर मिला है जो साउथ इस पार्ट अफ चाइन चाइना के अंदर है और यह जो डाइनोसौर है जिसका अंड़ा मिला है यह शाकाहरी डाइनोसौर है यह भी याद रखिये इस डाइनोसौर का नाम है फाइटो फागूस इन में से कौन सा रेसर है जो पहला इंडियन बना जिसने फस्ट जो आया FIA F3 European Series Monza Italy के अंदर जो र रेस में सेकेंड आया ओवरॉल जो रेस है उसमें सेकेंड आया इसका नाम है जेहान दारुवाला जेहान दारुवाला और एक बात और बता देता हूँ आपको फरवरी 2017 आज से तीन महीने पहले जेहान दारुवाला ने New Zealand Grand Prix जीत लिया था यह भी पूछ सकते हैं या यह भ प्रेल को डेडिकेट किया है किस म्यूजिक के बारे में जागरूता फिलाने के लिए इसको मनाया जाएगा International Zazz Day Zazz, Pop, Rock यह कई तरह की म्यूजिक होते हैं तो Zazz के लिए मनाया जाएगा International Zazz Day इन में से कौन सी Krishy University है, Agriculture University है जिसने Faba Bean का एक नया Variety बनाया है जिसको बोलते हैं HFB1 जिसको commonly बकला बोला जाता है यह बनाया है हर्याना की University ने, हर्याना Agriculture University ने अब कमेंट्स में लिखके बताइए आज का छटा सवाल हर्याना Agriculture University कहाँ पे है? कौन से शहर में है? खाना खतिब, ये पहली महिला जज़बनी है मुसलिम शरिया कोर्ट सिस्टम में कौन से देश के अंदर? मुसलिम शरिया कोर्ट सिस्टम, इसकी पहली महिला जजबनी है इसराइल के अंदर तो इसराइल के जो परधान मंत्री है वो है Benjamin Nathan Yahoo, Super Important हमारा बहुत ही अच्छा मित्र है इसराइल हमारे जो सबसे close friends है जैसे रशिया है, इसराइल है, फ्रांस है ये हमारे बहुत close friends रहे हैं शुरू से Benjamin Nathan Yahoo और इन में से किस वैक्ति को 52 ज्यान पीठ अवार्ड मिला प्रेजिरेंट प्रणम मुखर जी दुवारा तो ये बंगाली में लिखते हैं, इनका नाम है शंका घोश ये बंगाली कभी है, शंका घोश चोथे national standard conclave अभी अभी हुआ, कोन से शहर के अंदर हुआ ये बस सिधा रटा मार लिजे, इसका नई दिल्ली के अंदर हुआ, बस South Korea की company है Kia Motor Kia Motor ने इन में से कौन से राज्य की सरकार के साथ एक अनुबंद किया है, में वो रेंडम of understanding sign किया है, अब Kia Motor इस राज्य में Greenfield Automobile Manufacturing Facility बनाएगा और ये कहाँ पे बनेगी, अनंतपुर के अंदर बनेगी, अनंतपुर की बात कर रहा हूं है, और बाहू बली से related, तीन सवाल आ सकते हैं, एक इस फिल्म का director कौन है, तो राज मोली है इस फिल्म के director, और इसमें बाहू बली का रोल किसने निभाया है तो उनका नाम है प्रभास और जो मुखे villain है, तो उनका नाम भी आप याद रख सकते हैं उनका नाम है, पिच्चर में नाम है भलाल देव, और वैसे नाम है राणा दुगू बत्ती, और एक चीज़ बतायता हूं, राणा दुगू बत्ती एक आँक से अंधे हैं, इनको जो बचपन में ही इनकी जो दाई आँक थी, उसमें रोशनी चली गई थी इन्होंने ये बात किसी को नहीं बताई आज तक अभी अभी थोड़े दिन पहले इन्होंने पहली बार मेडिया को बताया, कि ये एक आँक से अंधे हैं तो इनकी तारीफ करनी होगी और इस फिल्म में जो एक्ट्रेस थी, वो थी अनुष्का शिट्टी हमारा जो बिजली मंत्राले है, उसके हिसाब से कितने कन्वेंशनल स्ट्रीट लाइट है जिने लाइट एमिटिंग डायोड जो हर साल 2.3 lakh ton carbon dioxide कम होगा carbon dioxide greenhouse gas है वातावरण को गरम करती है तो greenhouse gases हमारी है जैसे chloro-fluorocarbon है, methane है carbon dioxide है, ये सब हमारी greenhouse gases है और ये इंडिया को करना पड़ेगा क्योंकि भारत जो है वो Paris Agreement sign कर चुका है छटा सुल्तान अजलन शाह जो काप है वो खेला जा रहा है पर आग मलेशिया के अंदर मलेशिया की राजानी को अलम पूरा याद रखिए तो आप ये बताइए कि ये अजलन शाकप किस खेल में खेला जाता है और अभी थोड़ी देर पहले भारत ऐस्ट्रेलिया से हारा है जो पिछले साल पाँचवा सुल्तान अजलन शाकप जीता था अस्ट्रेलिया ने तो इस बार ये हो रहा है ये होकी के अंदर खेला जाता है बहुत ही ज़्यादा परतिष्ठित ये अजलन शाकप है नबाड जो मारा अग्रिकल्चर बैंक के रूटल डवलप्मेंट के लिए 1982 में बना था इसने एक लाख 29,000 मतलब जो सेल्फ हेल्प ग्रूप है उनके लिए एक इनिशेटिव लॉंच करा है इन सब को डिजिटल बनाए जाएगा इसका क्या नाम रखा है? इसका नाम रखा है इलेक्ट्रोनिक शक्ती, इशक्ती और याद रखिए हमारे पास 74,000,000 सेल्फ हेल्प ग्रूप है जो किसी भी शेतर में हो सकते हैं तो 74,000,000 सेल्फ हेल्प ग्रूप जो है उनको डिजिटल मनाएगा नबाड इन में से कौन सी भारत की शॉट फिल्म है जो युनेस्को के द्वारा स्क्रीन की गई वर्ल्ड प्रेस फ्रिडम डे जो जकार्ता इंडोनेशिया की राजधानी में मनाया गया 24 अप्रेल को तो यह आप याद रखिए यह इसका नाम है आजाद आजाद और इस फिल्म के जो डिरेक्टर है वो है राहुल चितला राहुल चितला और युनेस्को का हेड़कॉर्टर है पैरिस में वर्ल डे फॉर लेबोरेटरी अनिमल्स यानि जो परियोगशाला के अंदर हम जानवरों पर रिसर्च करते हैं उनके योगदान को सराने के लिए हम कौन सा दिवस मनाते हैं और इस दिन पूर्व जो नेशनल एंटी विवी सेक्शन सोसाइटी के प्रेजिडेंट है हुग डावडिंग उनका जरम दिन होता है इसलिए हम मनाते हैं हुग डावडिंग डी ओ डी वाई एंजी ये दिन है 24 अप्रेल 24 अप्रेल मशूर सूफी मशूर सिंगर बेगम यमन इनका निधन हो गया तो ये किस तरह के गाने गाती थी तो ये गाती थी सूफी के गाने बहुत ही महान सिंगर थी और इटावा घराने की थी इटावा घराना अब आज का छटा सवाल, किस राज्ये के अंदर है इटावा, कमेंट्स में लिखके बताईए और ये उस्ताद इनायत खान की पोती हैं, ये भी याद रखना है आपको और उस्ताद विलायत खान की बेटी हैं, तो दो बहुत महान सिंगर की ये रिलेटिव है उस्ताद विलायत खान की बेटी हैं, और उस्ताद इनायत खान जी की ये पोती हैं इन में से कौन से भारत के खिलाड़ी हैं, जिनोंने सिल्वर मेडल जीता एशियन स्नूकर चैंपेंशिप जो दोहा के अंदर हुआ था, दोहा कतर की राजधानी है जहां पे 2022 का फुटबॉल वल्ल कप खिला जाएगा तो एशियन स्नूकर चैंपेंशिप जीता, पंकज अडवानी में वैसे तो सब एक्सपेक्ट कर रहे थे, जीतेंगे, हर बार जीतते ही हैं 16 बार वल्ल चैंपेंट रह चुके हैं, कोई चोटी बात नहीं है लेकिन ये इस बार चाइना के LV, हाटियन से हार गए इन में से कौन सा देश है, जिसने सक्सेसफुली कंड़क्ट करा अपना पहला ग्लाइट टेस्ट, ये जो एमफीबियस एरक्राफ्ट है इसका नाम है AG600, एमफीबियस का मतलब होता है उस शहर का नाम है जुहाई इन में से हमारे पूर्व केंद्रिय मंत्री कौन है जिने जापान ने सिलेक्ट करा है कि वो इस साल के Grand Cordon of the Order of the Rising Sun से नवाजे जाएंगे तो इनका नाम है अश्वनी कुमार अश्वनी कुमार, ये highest category of decorations है Among Order of the Rising Sun, जो जापान का अवाज है ये आप याद रखिए और रतन टाटा जो है, उनको भी इस अवाजे नवाजा जा चुका है अश्वनी कुमार को इस बार ये Congress के टाइम में Cabinet Minister थे अश्वनी कुमार एक चीज और, इनको अश्वनी लोहानी के साथ और अगला सवाल, Center for Media Studies की latest finding के हिसाब से इनमें कौन सा राजे भारत में सबसे भरष्ट है सबसे ज़्यादा करप्शन कहाँ पे है तो ये पहले पता देता हूँ, आपको सबसे भरष्ट राजे है करनाटा Congress की सरकार है, तो यहाँ पे सिद्धा रमाईया मुख्यमंत्री है, दूसरा सबसे भरष्ट है अंद्रप्रदेश, चंद्रबाबु नाइडू की सरकार है और तीसरे नमबर पे है तमिल नाडू एड़पड़ा पलने स्वामी यहां के मुख्यमंत्री है इस जहाज का नाम है वराड, इंडियन कोस्ट गारड शिप वराड इसे गोवाड शिप याड ने बनाया था इन में से कौन सा देश है जिसने T20, deaf and dumb एशिया कप जीता जो ढाका के अंदर हुआ पंगलादेश की राज़ानी के अंदर deaf and dumb मतलब जो लोग सुननी सकते और जो लोग बोलनी सकते उनके लिए जो T20 हुआ एशिया कप वो किसने जीता तो ये जीता इंडिया ने और man of the series थे यश्वंत नाइडू तो ये भी याद रखिये यश्वंत नाइडू तो इससे ये पता चलता है कि जो अपंगता है वो सिरफ दिमाग में होती है असली में नहीं होती तो आंसर है और इंडिया और इनके लिए पधानमंत्री मोधी ज इनका नाम है मशूर उद्योगपती राहुल बजाज राहुल बजाज इन में से कौन सी टेलीकॉम कंपनी है जिसने ट्राइपर्टाइट M.O.U. साइन किया है एक तो B.B.N.L. के साथ और दूसरा हमारे टाक विभाग के साथ इन दोनों के साथ तो ये कंपनी है भारतिय सं बहुत अच्छा है भारत के लिए और भारत का जो ग्रोथ है वो 8% तक पहुँच जाएगा मीडियम टर्म में और I.M.F का headquarter Washington DC में जहाँ पे NASA का headquarter भी है जहाँ पे World Bank का headquarter भी है सबका Washington में और I.M.F. की जो CEO है या Secretary General या Head या President कुछ भी बोल लिजिए वो है Christine Lagarde France की वकील है यह दूसरी बार लगातार बनी I.M.F. की head भारत ने अभी अभी अर्मेनिया देश के साथ M.O.U. sign किया है तीन fields के अंदर cooperate करेगा इन में से किस field में cooperate नहीं करेगा चार field दी है आपसी सहयोग अर्मेनिया के साथ कौन से field में नहीं होगा यह बताए अर्मेनिया agriculture technology में हमने sign नहीं किया बाकी सम्में किया है हम cultural cooperation भी करेंगे youth matters पे भी कम cooperation करेंगे peaceful uses of outer space में भी हम cooperate करेंगे agriculture technology में नहीं हमने sign किया वीनू चकरवरती इनका निदन हो गया यह क्या थे महशूर तो यह director भी थे, script writer भी थे, actor भी थे, एक हजार से ज्यादा South Indian filmों में काम किया और एक बात और याद रखिए, silk smitha, आपको याद है, विद्यावालन की picture आई थी, तो silk smitha का carrier बनाने वाले वैक्ती भी यही थे, तो answer है actor इन में से कौन से जानवर का जो भुरून होता है, भुरून मतलब जो fetus होता है, जब बच्चा बन रहा होता है तो उसे fetus बोलते हैं, भुरून बोलते हैं, वो जिन्दा रखा गया है scientist के द्वारा, एक artificial उन्होंने बच्चा दानी बनाई है, जिसमें 4 हफते तक जनम के ब बहार ही बच्चा बन सकता है, तो यह उस सीरीज में experiment चल रहे हैं, तो यह जो experiment चल रहे हैं, यह अभी successful हुआ lamb, lamb का जो भून होता है, वो successfully 4 हफते तक जिन्दा रखा गया शरीर के बहार, तो यह nature communication नाम के journal में यह study publish होई थी, और एक नया artificial intelligence platform है, जो infosys company बना रही है, जि इस पास को ध्यान से सुनिए, world bank ने का है, भारत में 69% jobs हैं, जो खत्रे में, किसकी वज़े से, robots की वज़े से, artificial intelligence की वज़े से, internet of things की वज़े से, याद रखिए ए फिगा 69% और infosys company ने 9000 engineers को धक्के मार के निकाला इस साल, जो ज़्यादा थे engineering college हैं, वो किन company पर depend रहते ह इस साल 9000 engineers को लात मारी हैं, तो ये खत्रे की घंटी है भारत के engineers के लिए जो पहले ही बेरोजगारी से जूज रहे हैं, और इन्होंने एक नया जो artificial intelligence platform बनाया है, उसका नाम है NIA, NIA, और एक बात और, माना, ये भी infosys का artificial intelligence platform है, ये नोने पिछले साल लॉंच करा था, तो म और एक है NIA, दोनों के नाम याद रखिए, infosys company के CEO कौन है, विशाल सिक्का, विशाल सिक्का, इन में से कौन सा देश है, जो पहला देश बना दुनिया में, जिसने जो metals है, जो metal को हिंदी में बोलते हैं, जो धातु है, उनका mining बंद कर दिया है, environment को बचाने के लिए, तो परियावरन रक्षा हेतू, metals की mining बंद कर दिये, अब जो महां की खदाने है, उनसे metals नहीं निकाली जाएंगी, ये देश है El Salvador, और El Salvador की राजधानी है, San Salvador, तो याद रखिए El Salvador, इन में से कौन सा राज्य है, या European territory, या केंद्र शाषित परदेश, जिसे हिंदी में बोलते पुड़ू चेरी, union territory है, state और union territory में क्या फरक होता है, देखिए, union territory जो होता है, directly center के अंडर होता है, इसमें chief minister नहीं होता है, और विदान सभावी नहीं होती है, legislative assembly नहीं होती है, इसमें दो अपवाद हैं, दो exception है, दिल्ली और पुड़ू चेरी, दो ऐसी जंगाएं, जह कि वो किसानों को free बिजली देगा, उनके pump चलाने के लिए, और विनोध खन्ना जी का निधन हो गया, विनोध खन्ना जी, पंजाब के, कौन से शेत्र से, लोकसभाशेत्र से, चार बार सांसत चुने गए थे, ये चुने गए थे, गुर्दासपुर से, गुर्दासपुर स यानि जो पिशाब की थैली होती है, उसे बोलते हैं bladder, और ये इनका cancer इतना फैल गया था, कि bladder से फिर यूरेथरा और बाकी जो area होते है, वहाँ भी फैल गया था, तो जो bladder का cancer है, उससे इनकी मृत्ति होई है, इनके बेटे भी हैं, दो अक्षे खन्ना और, इनके दो बेट solar calculator ये आपको बता देगा कि किस जगा, किसी भी जगा पे सूरज की जो किरने आ रही है, उनमें कितना potential है, ये बहुत important है, और ये बनाया है ISRO ने, याद रखिए ISRO के जो chairman है, वो है, A.S. Kiran Kumar, A.S. Kiran Kumar, और ISRO का headquarter बैंगलूरू में, इसलिए बैंगलूरू को हम बोलते है Space City, और सबसे यंग भारत की किसी भी युनिवस्टी में, सवाल को ध्यान से सुनिए, किसी भी युनिवस्टी में भारत की सबसे यंग चांसिलर बन गए हैं, और इनको मिला है Dr. Baba Sahib Ambedkar International Foundation Kerala State Award, क्या नाम है इनका, इनका नाम है Dilip Nair, सिरफ 38 साल की उमर में पूरी युनिवस्टी के चांसिलर बन गए हैं, एक बात आपको और बताता हूं, जो चांसिलर, वाइस चांसिलर बगारा इनने गवर्नर बनाता है सरकारी युनिवस्टी के लिए, और अगर सरकारी को युनिवस्टी में गवर्नर कोई ऐसा काबिल वेक्ती नहीं ढूंड पाता ह जिससे नेपाल में हम इंधन भेज सकें, ये पाइपलाइन बन रही है, हम लेक गंज तक, तो ये मेरे ख्याल से मैं समसता हूँ, असान सवाल है, तो ये बिहार से बिहार में जो ओल टर्मिनल है, रक्सॉल, वहां से बन रही है, तो ये नया ओल टर्मिनल बन रहा है, मोतिहार में, मोतिहारी बिहार के अंदर, बिहार में गठवंदन सरकार है, जिसे महा गठवंदन भी एक बद कहा गया था, लालू की पार्टी है, जो RGDA और नितीश की पार्टी ZU, तो ये है बिहार की कहानी, भारत की कौन सी रैंक है, वल्ल प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में, यानि की कौन सा ऐसा देश है जो उनके पत्रकारों को सबसे ज़्यादा सोतंतरता देता है कुछ भी छापने को, कुछ भी लिखने को तो आप जानते हैं भारत में किसी पत्रकार को कोई सोतंतरता नहीं है 180 देशों में हमारा स्थान है 136 यहाँ अगर कोई भी पत्रकार छोड़ा सा कुछ लिख दे तो लोगों की धार्मिक भावना है बहुत जल्दी आहात हो जाती है तो पहले इसमें देश है नॉर्वे दूसरे में है स्वीडन तीसरे में है फिल्लेंड यानि तीनों स्केंडिनेवन कंट्री है कोई भी इंडेक्स उठा लेजिए या तो उसमें नंबर वन मिलेगा आइसलेंड या मिलेगा सिंगापूर या फिर मिलेंगे यह स्केंडिनेवन कंट्री नॉर्वे, स्वीडन, फिल्लेंड, डेनमार्क यह सम मिलेंगे नॉर्वे की राजधानी है ओसलो स्वीडन की स्टोकॉम, फिल्लेंड की, हल्सिंग की और नॉर्वे के एक मशूर खिलाड़ी भी है मैगनस कालसन जो शतरंज खेलते है इन में से कौन सा देश है जो पहला देश बना जिसने एक कंसूलेट ओफिस बनाया दूतावास बनाया है गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंस टेक सिटी में दूतावास बनाने बाला गिफ्ट सिटी के अंदर पहला देश बन गया है बेल्जियम येस, सो आँसर है बेल्जियम बेल्जियम वही कंट्री है जहाँ पे नाटो का हेड़कॉर्टर है ब्रुसेल्स के अंदर तो ये याद रखिए बेल्जियम बेल्जियम से रिलेटेड और तो कोई सवाल लिए तो बस बेल्जियम चलिए आगे बढ़ते हैं पहली उडान फ्लाइट ये नई दिल्ली से कहाँ पे लॉंच करी उड़े देश का आम नागरिक सस्ते फ्लाइट अवेलेबल हैं अब उन्हें एरपोर्ट पे जो अंडर सर्फ और अंसर्फ हैं तो पहली उडान भरी अलाइंस एर ने शिमला दिल्ली टु शिमला बहुत ज चेर्मैन है सुनील लांबा और जो पहला ये जॉइन डॉक्टरिन था ये रिलीज किया था 2006 के अंदर और एड्मिरल सुनील लांबा कौन है नाम से ही पता चल रहा है सुनील लांबा रोविन धवन के बाद याद है आपको बने थे हमारे नेवी के चीफ तो नेवी के पाकिस्तान के अंदर इस प्रोविन्स में कि वो हिन शिव भगवान की पूजा कर सके लेकिन अब पेशावर के हाई कोट ने उन्हें ये अनुमती दे दिये तो ये शिव मंदिर है खाइबर पक्तून खवा में और जिला पूछे कौन सा है तो जिला है अबोटाबाद अब नून हुसेन, ESOT और EPRAN ये सर्विसेज हैं जो इनमें से कौन सी स्कीम को असिस्ट करेंगे, help करेंगे, ये स्कीम है अटल पेंशन योजना, तो आंसर है APY, इसमें है ESOT, ESOT का मतलब है statement of transaction, statement of transaction और EPRAN यानि permanent retirement account number, अटल पेंशन योजना, इनमें से कौन से राज्ये का जो R RDPR Department है, यानि कि Rural Development और पंचायती राज, इसको बोलते है RDPR Department, जिसको मिला है EPROSCAR Award, क्योंकि इसने सबसे अच्छा performance किया, empowering panchayats के लिए, यानि कि जो panchayat है, उनके शशक्ती करण के लिए ICT use करके इन्होंने सबसे अच्छा काम किया, ये ICT बोलते है Information and Communication Technology को, 2016-2017 के लि 2017 को host करेगा, इसे conduct करेगा International Road Federation, कौन सा देश है, ये देश है, इंडिया, येस, और इंडिया इसे करेगा नई दिल्ली के अंदर 17 November को host, चार साल में एक बार होती है, ये याद रखिये meeting, इन में से कौन सा भारत का Indian Institute of Information Technology है, ट्रिपल आईटी है, जिसने डवलप करा है, में ज़ादा हैं, और ये किया गया है, इस राज्य में कॉफी उगाने वाले किसानों के लिए, ये राज्य है केरल, केरल में भी कॉफी ज़ादा होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा कॉफी होती है भारत में, करनाटक के अंदर, World Intellectual Property Day 2017 26 April को मनाया गया इस बार इसका theme क्या था World Intellectual Property Day का theme था Innovation Improving Lives यानि कि अगर हमने कुछ नया करते हैं तो उसे जिन्गियां हम सुधार सकते हैं Intellectual Property बोलते हैं जो आपकी अपनी खुद की creation होती है आपका खुद का जैसे अगर आप कभी हैं और आप कभीता लिखते हैं तो वो आपके Intellectual Property है जैसे Property होती है उसी तरह से Intellectual Property यानि आपके जो दिमाग की उपज है इन में से कौन सा राज्य है जो Integrated Social Media Grivences Tracker लाँच करेगा Twitter और Facebook के लिए जिससे बहुत ही कम समय में जनता की शिकायतों का निवारण किया जा सके तो ये 15 माई को launch करेगा हर्याना इन में से कौन सी Regulatory Organization है भारत में जिसने एक Financial Literacy Mobile Lab लाँच करेगा अपने Clients के लिए Financial Literacy यानि कि जो जो Finance संबंदी वित्तिय सचेतना जिसे बोलते है Finance Literacy उसको प्रोमोट करेगा ये किया है MFIN में MFIN में बोलते है Micro Finance Institution Network में और ये Self Regulatory Organization है ये जो एप है ये कई भाशाओं में होगी Hindi, Marathi, Telugu, Tamil, English वगरा में इन में से किस वेक्ति को घंटासल National Award दिया गया घंटासल National Art Academy द्वारा तो ये Award मिला इस बार वानी जैराम को और वानी जैराम है बहुत ही मशूर गायक इनको हम उत्तर की मीरा भाई भी बोलते हैं याद रखिए मीरा भाई आफ नॉर्थ बोलते हैं वानी जैराम को इन में से किस वेक्ति को CRPF का Director General बना दिया गया है अब ये देखिए CRPF का Director पिछले काफी टाइम से था ही नहीं कोई और अब सरकार दवाब में आ गई क्योंकि CRPF के जवान मारे जा रहे हैं सुकमा में कई और जंगा पे तो जो नकसलवाद है नकसलवाद है उनके द्वारा तो ये बने है राजीव, राय, भटनागर ये बने है Director General CRPF के और एक और चीज़ आप याद रखिए आर के पचानन देखने हैं आर के पचानन बने है Director General इंडो-तिबतन पुलिस फोर्स के Micro, Small and Medium Enterprises के लिए छोटे, Medium और जो लगू, उद्द्यो हो गया उनके लिए एक Mobile App लाँच करी है और इस Mobile App का नाम रखा है My MSME मेरे Micro, Small and Medium Enterprises हमारे सूचना प्रसारण के जो मंत्री है वो है वेंकईया नाहिडो Information Broadcasting Minister कौन सा ऐसा देश है जिसने चेन्नई में अपना दूता वास खोला है 25 साल के बाद क्योंकि ये देश चाता है भारत से इसके रिष्टे अच्छे हो तो ये देश है, इसकी राजधानी है अस्ताना, क्या आप गैस कर सकते हैं ये देश है कजाकिस्तान क्याकिस्तान की राजधानी है अस्ताना और इसकी मुद्रा है टैंगे हमारे केंद्रिय मंत्री नितिन गड़करी जो परिवेहन मंत्री है हमारे प्रोड ट्रांसपोर्ट नितिन गड़करी इन्होंने कहा है कि पहली electric taxi भारत के कौन से शहर में चलेगी की सरकार है जिसने भारत broadband network limited के साथ एक agreement किया है जिससे जो हमारी केंदर सरकार की rural internet connectivity program है जिसको बोलते हैं भारत net उसको लागू किया जाएगा BBNL के साथ अनुबंद दिरने वाला ये राज्य है Tamil Nadu Tamil Nadu और टोटल 50 लाग रुपे इस पर खर्च किये जाएंगे वो भारतिय बिजनसमेन कौन से हैं जिनोंने जिनका food processing plant ब्रिटेन के अंदर है और इसको मिला है Queen's Enterprise Award Queen's Enterprise Award तो जो Queen है Elizabeth है वहां की जो UK की Queen है तो वो Enterprise Award देंगी और इनका नाम है Yusuf Ali और इनके plant का नाम है Y International Y International याद रखिए केरला में जन में थे Yusuf Ali NASA ने एक Ice Ball Planet खो जाए जो धर्ती के ही size का है और सूरत से उतनी ही दूर है जितना की धर्ती अब ये बताएए ये planet कितमी दूर है ये planet है 13,000 परकाश वर्ष दूर 13,000 परकाश वर्ष दूर भारत का सबसे पहला athletics meet transgender के लिए हुआ था कहाँ पे हुआ था transgender LGBT community का हिस्सा होते है gay, lesbian, जो समलेंगिक और सब community होती है transgender transgender वो होता है जो जैसे male है तो वो female की तरह behave करता है या section करके operation करवा लेता है male है तो female की तरह female है तो male की तरह इनके लिए कोई word नहीं है यह बहुत important community है और इनको पूरा सम्मान दिया जाना चाहिए विपरीत लिंग विवारुत सुख बोलते हैं इने जो दूसरा लिंग है उसकी तरह behave करना चाहते हैं ये लोग तो transgender के लिए पहला meet हुआ केरल के राजधानी तिरुवनंत कुरम के अंदर दो भारतिय मूल के अमरीकी हैं एक का नाम है रितु राजू और दूसरे का संदीब मुपट्टी इन्हें कौन से leadership development fellowship program के लिए इनका चैन कर लिया गया है इसको बोलते हैं American Council on Education इनमें से किसे United Nations High Commissioner for Refugee यानि UNHCR का Goodwill Ambassador बना दिया गया है यानि United Nations के जो scheme है जो भी उनके पर चार प्रसार करेंगी है इनका नाम है यूसरा मालडीनी ये नाम कभी मत भूलना ये 100% sure question है और UNHCR के जो chief है उनका नाम है फिलिपो ग्रेंडी बहुत ज़्यादा exam में आता है question फिलिपो ग्रेंडी कौन है UNHCR के chief है ये है कौन वैसे ये बच्ची ये यूसरा मालडीनी कौन है ये तेराक है और Syria की तेराक है ओलम्पिक स्विमर है ये शीरिया जैसे देश से भी अब तेराक ओलम्पिक में जा रहे है शीरिया आप जानते हैं कितना बुरा हाल है यहाँ पर IC सातंगवादी संग्ठन और महाँ पर terrorism बहुत है और Syria में war चल रहा है एक तरफ अमरीका है जो Assad को हटाना चाता है दूसरी तरफ Russia है जो Assad को support कर रहा है छे साल से Syria में युद चल रहा है Syria की पूरी मट्टी पलीद कर दी है दोनों देशों ने और आज Syria में चाहे दमासकस हो चाहे चाहे अलैपो हो सब का बुरीद बुरा हाल है तो Syria की तेराक है यूसरा Global Mobile Internet Conference अभी अभी हुआ 27 अप्रेल से 1 माई तक कहां पे हुआ ये चाहिना की राजधानी में हुआ Beijing में किसका headquarter है Asian Infrastructure Investment Bank का headquarter Albania के नए राश्पती कौन बने है किसी भी देश का जब नए राश्पती बनता है तो पूशी लेते हैं इनका नाम है इलिर मेटा और Albania की राजधानी है टिराना और इस देश के परधान मंत्री है एडी रामा भारत की पहली महिला कौन है जो जिन्होंने रेस करी स्पेन के सर्किट डाकलाफट इन कैटलोनिया नाम की रेजिन में रेस हुई थी फॉर्मूला इस तो उसमें रेस करी इनोंने रेस करने वाली पहली भातिय महिला बनी गुल पनाग अब आपके लिए आज का सात्वा सवाल गुल पनाग कौन सी पॉलिटिकल पार्टी की है कमेंट्स में लिखके बताई है 24 से 30 अपरेल कौन सा दिन मनाये जाता है पूरी दुनिया में मनाया गया इसको बोलते है रोगों से बचाने के लिए चाइल्ड आर्टेस्ट ये काम नहीं करेंगे इससे ज़्यादा घंटे हर रोज तो ये हमारा जो शरम का मंत्रा ले है लेबर मिनिस्टर उसने का है अभी ये पूरा कानून नहीं बनाए लेकिन ये रूल ड्राफट हो गया और बहुत जल्दी ये लगो हो जाएगा कितने घंटे से ज़्यादा चाइल्द आर्टिस्ट काम नहीं कर सकते पांच घंटे से ज़्यादा काम नहीं कर सकते याद रखिए और हमारे मिनिस्टर को ने लेबर के लिए बंदारू दत्रया अब बताइए इन में से कौन सा वेक्टी है जो शॉटलिस्ट कर लिया गया है भारत का रेप्रेजेंटेटिव होगा Global Football for Friendship F4F सोचल प्रोग्राम है जो सेंट पिटरबर्ग रशिया के अंदर लॉँच होगा इसके लिए भारत की तरफ से जाएंगे सूजल कहार सूजल कहार और भारत ने ये प्रोग्राम पहली बार जॉइन करा है और इसको सपोर्ट करा है गैस प्रॉम ने जो रशिया की गैस की कमपनी है रशिया की एक और बहुत अच्छी कमपनी है Casper Sky इन में से कौन सी कमपनी है जिसने एक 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 अप्लिकेशन लॉँच करा है स्मॉल और मिडियम एंटरप्राइस के लिए जिससे वो गूड्स एंट सर्विसिस टेक्स को अपना सकें जल्दी से तो ये लॉँच करा है सैप ने सैप ने इसने एक GST Health Check भी लॉँच किया था जो 21 शेहरों में अपलाई हुआ था इन में से कौन सी उनिवर्सटी के साइंटेस्ट है जिनोंने एक आर्टिफिशल फोटो सिंथसिस करने का तरीका निकाला है टाइटेनियम एंटिना यूज करके कहने का मतलब पोधा कोई है अगर तो वो अपना खाना बनाता है खाना बनाने के लिए उसे क्या क्या चाहिए कार्बन डखसाइड चाहिए, पानी चाहिए, सूरज की करने चाहिए लेकिन अब आर्टिफिशल फोटो सिंथसिस हो सकता है यानि ये सब चीज़े नहीं चाहिए अगर आप पोधे के उपर एक titanium का antenna लगा दो तो ऐसा देखा गया है कि वो artificially खाना बना सकता है ये research करा है University of Central Florida के वेग्यानी कोन है FIFA के जो प्रेजिडेंट है Gianni Infantino वैसे Italy में पैदा हुए थे लेकिन अब इनके पास Italy और Switzerland दोनों कितना गृता है तो इन्होंने अनाउंस कराए कि जो video assistant referee है वो use किये जाएंगे 2018 World Cup में यानि जो referee है वो गलत दिर्णे ना लें जैसे हमारा cricket में third empire होता है आप अगर sure नहीं हो तो उसे कह सकते हो football वाले भी अभी यह कर सकते है 2018 World Cup से start हो जाएगा कहाँ पे हो रहा है 2018 का World Cup रशिया के अंदर हो रहा है रशिया की राजधानी है मोस्को रशिया की currency है रूबल जो धलान पे है और रशिया के प्रेजिडेंट है वलादीमिर पूतेम हमारे केंद्रिय मंत्री अरुणाचल प्रदेश से है किरन विजिजु इन्होंने लॉंच करा उर्जा ये एक C.A.P.F. Under 19 Talent and Tournament है कौन से खेल में टैलेंट खोजेगा ये ये किया गया है फुटबॉल में टैलेंट खोजने के लिए फुटबॉल में टैलेंट खोजने के लिए और All India Police Sports Control Board के द्वारा ये event organize करवाया जा रहा है अरुणाचल प्रदेश की राज़ानी इटानगर है और मुख्य मंत्री है पेमा खंडू अभी अभी एक बहुत high level कमेटी बनी है जो alliances चेक करेगी जो वित मंत्रा ले द्वारा दिये गए पिछले साल और इसने अपनी अपनी रिपोर्ट दिये तो इस जो कमेटी है जो बनी है high level कमेटी इसके चेर्मेन कौन है इसके चेर्मेन है अशोक लवासा अशोक लवासा वर्कर्ज मेमोरियल डे किस दिन मनाय जाता है हर साल तो इबस रट लीजे 28 अप्रिल को मनाय जाता है हमारा जो अर्बन डेवलप्मेंट मंत्री है वेंकईयान आइडू उनके हिसाब से कितने infrastructure project है अर्बन ट्रांस्पोर्ट और वाटर सप्राइस रिलेटेड जो NCRBB ने अप्रूव कर दिये यानि National Capital Region Planning Board ने और टोटल खर्चा होगा 1552 करोट रुपे टोटल प्रोजेक्ट है 25 इन में से कौन से राज्ये का परिवहन विभाग है और International Center for Automotive Technology और मौर्थ इन्होंने मिलके एक ट्राइपटाट है मोजू साइन किया है इस राज्ये में एक वीकल इंस्पेक्शन और सर्टिफिकेशन सेंटर बनाए जाएगा ये बनाए जाएगा दीमापूर डिस्टिक्ट में अब दीमापूर डिस्टिक्ट का है नागा लेंड में है दीमापूर डिस्टिक्ट नागा लेंड की राजधानी है कोहिमा तीन मूर्थी मार्ग का जो तीन मूर्थी मार्ग ये रीनेम कर दिया जाएगा इसका नाम बदल दिया जाएगा तीन मूर्ती मार का, इसराइल के एक शहर के उपर इसका नाम रख दिया जाएगा, ये शहर कौन सा है, ये शहर है हाइफा, हाइफा, तो जोधपूर, मैसूर और हैदराबाद के जो सोलजर हैं, उन्होंने इसराइल की काफी मदद करी थी 1918 में, याद रखिये, हाइफा के अं जो जितने भी religious places हैं, जैसे कोई भी अगर धार्मिक स्थल है, उसके आस पास का 100 meter का एरिया है, जो silent zone डिकलेर कर दिया गया है, कोन से शहर के अंदर, यानि इस जगह कोई आवाज नहीं होगी, ये किया गया है गुभाटी में, और गुभाटी के जो मुख्यमंत्री हैं, व बहुत ताकतवर हो गए हैं अभी है, क्योंकि इस देश में जो parliamentary system था, उसे replace कर दिया गया, executive presidency में, इसलिए बहुत ताकतवर हो गए है, एडोगान, तो ये start हुआ नई दिल्ली के अंदर, और टर्की की राजधानी है, अंकारा, सेभी, Securities and Exchange Board of India, जो market regulator है, इसने अभी अभ प्रूव करें है, options trading, किस चीज़ के अंदर, किस चीज़ के अंदर options trading को प्रूव किया है, ये होगा commodity futures के अंदर, और सेभी के chairman है, अजे त्यागी, Walmart अपने नए store खोल रहा है भारत में, अगले 3-4 साल में, तो Walmart भारत में, कितने store खोलेगा, तो फिर बहुत ज़ता competition जो बिक बजार है, और ये सब जो, Walmart बहुत बड़ी company है, और Walmart जो है, अमरीका की company है, और Walmart सबसे ज़्यदा employees Walmart में काम करते हैं, पूरे दुनिया में, किसी भी company में, Walmart में सबसे ज़्यदा employees काम करते हैं, तो Walmart खोलेगा 50 store, और 10 तो खोलेगा तेलंगाना के अंदर ही, ये या के India Cultural Center में, so answer है Egypt, Egypt की राजधानी है KRO, और Egypt में चलता है Egyptian Pound, इन में से कौन सा राज्य या, केंद्र शाशित परदेश है, जो सबसे latest बना, जिसने public holidays cancel कर दी हैं, जो बड़ी-बड़ी हस्तियां हैं, बड़े-बड़े नेता हैं, उनकी याद में, उनके जनम दिन के उपल में कोई छुट्टी मनाई जाती है, तो वो सारी cancel कर दी है, तो ये करा है उत्तर प्रदेश की सरकार ने, उत्तर प्रदेश की सरकार ने किया था, और अभी-अभी किसने किया है latest, तो ये दिल्ली ने किया है, और उत्तर प्रदेश ने किया है, और उत्तर प्रदेश किया है किसी भी IPS officer के लिए किसी भी राज्य के अंदर DGP से उपर कोई नहीं होता तो हर्याना के बने है Mr. B.S. संधू ये replace करेंगे Mr. K.P. सिंग को और इन में से किस व्यक्ति को Secret Service का नया Director Announce करा अमरीका के राश्पती Donald Trump ने जो Republican Party के है नय अमरीका के President है इनका नाम है Randolph Ellis Randolph Ellis तो Donald Trump के Cabinet में जितने भी लोग है चाहे वो Coats हो, Dan Coats चाहे वो कोई भी हो वो बहुत ज़दा important है, चाहे वो Rex Tillerson हो जितने भी लोग हैं सबके नाम याद रखिए Wikipedia के Co-Founder Jimmy Wales उन्होंने announce करा है कि वो एक ऐसी website बनाएंगे जिससे fake news रुकेगी इसका क्या नाम होगा, इसका नाम होगा Wiki Tribune Wiki Tribune इन में से कौन सा देश है जिसने अपने United Nations Development Program के Head, Ava Dabo उनको हटा दिया है ये देश है Tanzania Tanzania की राजधानी है Dodoma और Tanzania popular क्यों है, Tanzania popular इसलिए है क्योंकि अफ्रीका की सबसे उची चोटी उसे बोलते हैं Mount Kilimanjaro वो Tanzania के अंदर है G20 के जो देश है, भारत भी G20 का हिस्सा है G20 में 19 देश और European Union आता है तो टोटल हो गए 20 तो G20 के जितने भी वितमंत्रियां सारे मिले इतना ही नहीं, हर देश के Central Bank के गवर्नर भी मिले, जैसे हमारा Central Bank आर भी आई है तो उसके गवर्नर उचीत पटेल भी गए यहाँ पर यह मीटिंग हुई थी, इसको बोलते हैं G20 Finance Ministers and Central Bank Governor Meeting कहाँ पर हुई यह मीटिंग? यह अमरीका की राजधानी Washington DC में हुई और हमारे किंद्र सरकार ने अभी अभी इशू करा है Model Agricultural Produce Market Committee Act इसके यह पुराना कौन सा Act है जिसको रिप्लेस करेगा? यह जो पुराना Act है 2003 का उसे रिप्लेस करेगा यह याद रखिए और इस नए model के हिसाब से जो खरिदार है उन्हें एक परसेंट से ज़़ा Transacted Value जो मंडी फी की है वो पे नहीं करनी होगी इस तरह के Provisions इसमें आ रहे हैं और हमारे कृशी मंत्री है राधा मोहन सेंग और Round Tripping को रोकने के लिए सेबी ने इनमें से किसे बैन किया है कि वो Participatory Notes में इन्वेस्ट नहीं कर सकते तो ये बैन किया है इन सब को यानि Resident Indians को भी जो NRI है प्रवासी है प्रवासी भारतिय सब को बैन किया है और इसके लावा जो NRI है उनके द्वारा अगर कोई entity है उन्हें भी तो answer है all of the above ये नया provision किया है इन्होंने FBI के अंदर यानि Foreign Portfolio Investment Regulations के अंदर हमारा जो health मंत्राले है उसने अभी अभी एक test और treat policy launch करी है कौन से रोग से निपटने के लिए ये रोग है HIV और अगर HIV का virus किसी के अंदर आ जाए और बहुत advanced stage में पहुँच जाए तो उसे बोलते है AIDS Advanced Immune Reficiency Syndrome भारत इन में से South Asia की satellite एक launch करेगा तो SARC satellite होगी सारे SARC देशों की मदद करेगी कितने member है SARC में तो पहले थे 7 फिर अफ़गानिस्तान भी आ गया था अभी SARC में 8 member है SARC बहुत ज़दा news में भी आया था अब सवाल ये है कि SARC satellite में कितने member है सवाल को ध्यान से पढ़िए तो ये answer गलत बोल दिया मैंने 8 तो SARC में member है लेकिन SARC satellite कितने देशों के लिए बन रही है पाकिस्तान को कोई फाइदा नहीं पहुचाएगी तो देश है साथ इसमें सवाल ये नहीं पूछ रहा कि SARC में कितने member है सारC satellite में कितने member है SARC satellite में हमने पाकिस्तान की कोई मदद नहीं करनी तो answer है साथ तो ये था वीडियो question बहुत अच्छे थे हैं सबते और जितना हो से के वीडियो को share करिए हिंदी भाश्या में मैं आप तक लेके आया my name is Dr. Varogar और ये बात याद रखिए अगर ये question आप ढंक से कर लेते है मेरे वीडियो के कुछ और करने के ज़रत नहीं कोई magazine के ज़रत नहीं कोई वीडियो के ज़रत नहीं मेरे ही वीडियो उसको 2-3 बार revise मार लीजिए और pdf telegram group के अंदर आपको मिल जाएगा हमारी website पे मिल जाएगा उस pdf को practice करिए दो pdf upload होते हैं एक answer के साथ और एक answer के बिना तो photo state करवाना हो तो answer के बिना वाले को कराईए खुद practice करिए और answer देखने हो तो जो pdf है answer के साथ उसको download करिए तो ये वीडियो आपको कैसा लगा और इस वीडियो के दोरान बहुत सारे सवाल पूछे मैंने उनको comments में लिखके बताईए ओके बैए